Hello everyone, good afternoon. So आज जो है वो मैं अपना इंटरव्यू जो एक्सपीरियंस है उसको आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये वीडियो मैंने एक अलग सेपरेट वीडियो क्वेश्चंस और आंसर्स का मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे भी डाला है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ मिल जाएगा। और welcome to GK with Naren Sheoran channel. So मेरा जो इंटरव्यू एक्सपीरियंस था और साथ ही किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए और इंटरव्यूअर का मतलब एज़ uh, मेरा जो एक्सपीरियंस है कि क्या उनका सिस्टम रहता है या क्या उनके ऐसे चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से वो ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं। तो मेन जो होता है वो आपका इंट्रोडक्शन होता है या एक दो बातें वो आपसे पहले करते हैं, फिर जो भी आप वहाँ पे मेंशन करते हो उसके अकॉर्डिंग वो आपसे क्वेश्चंस पूछना शुरू कर देते हैं। वो बिल्कुल अगर पहले तो वो आपसे इंट्रो पूछेंगे, अगर वो इंट्रो नहीं पूछते किसी और क्वेश्चन से स्टार्ट कर देते हैं तो फिर जो भी आप वहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दोगे तो उसके अकॉर्डिंग वो अपना जो है इंटरव्यू स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, तो मेरे से कोई इंट्रोडक्शन वगैरह कुछ हुआ नहीं था। सिंपली उन्होंने जाते ही पहले चेयर पे बैठने को बोला और उसके बाद ग्रीट किया। मैंने पहले सबसे पहले ग्रीट ही किया था। उसके बाद वो क्वेश्चंस डायरेक्ट वो पूछना शुरू कर देते हैं। वो जो अपने पास प्री का मेंस का जो भी एडमिट कार्ड रहते हैं जो एग्ज़ाम टाइम में सबमिट करवा लिया जाता है, तो वो सब कुछ जो भी डाटा था ना वो सब कुछ हमारे पास इंटरव्यूअर के पास पहुँच जाता है। तो वो उसको पढ़ लेते हैं अच्छे से। जैसे ही आप एंटर करते हो उससे पाँच मिनट का पाँच या चार मिनट वो लेते हैं, उसमें वो सारे क्वेश्चंस जो आप सोच लेते हैं या जिस भी तरीके से जो सी आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको वो रीड कर लेते हैं। तो मुझसे उनका पहला क्वेश्चन था कि you are from Charkhi Dadri, is there is a Bank of India branch. ये क्वेश्चन था कि जो मेरा सेंटर आया था इंटरव्यू के लिए वो बैंक ऑफ इंडिया नोएडा था, तो उन्होंने इसीलिए क्वेश्चन पुट किया कि बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच है क्या। तो मैंने बोला हाँ सर, चरखी दादरी में बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच है। तो वो बोले कि वो ना हाँ सर सुनते ही ना वो अगला क्वेश्चन पूछ लेते हैं। इतना मतलब इतना लंबा बोलने का टाइम ही नहीं मिलता कि हाँ सर वहाँ हम चरखी दादरी में बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच है। तो जैसे ही मैंने बोला हाँ सर, तो उनका इमीडिएट दूसरा क्वेश्चन आ गया कि आप ने विज़िट किया है। तो मैंने कहा नहीं सर। बस इतने में ही ना फिर वो इतना उन्होंने इतना सुनते ही पूछ लिया क्यों, तो मतलब वो पूरा सुना ही नहीं उन्होंने कि नहीं सर मैं आ, नहीं किया है या फिर जो भी रीजंस मैं उसी के साथ देना चाह रही थी, बट वो मतलब इतना फास्ट फास्ट होता है ना कि क्यों नहीं किया। तो मैंने बोला सर एज़ मैंने ग्रेजुएशन जो है वो जयपुर से करी थी, तो चरखी दादरी में मैं इतना रही नहीं हूँ और बैंक ऑफ इंडिया इसलिए मैं नहीं जा पाई। तो तब उन्होंने सुना, फिर वो बोले कि अच्छा तो फिर आपका बैंक अकाउंट कौन से बैंक से है? तो मैंने बोला सर एक्सिस बैंक से है। बोले अरे एक्सिस बैंक तो लिस्ट में ही नहीं है। तो इस क्वेश्चन को मतलब ऐसा नहीं है कि आप वो हो जाओ कि हमारी कोई गलती है, मतलब मुझे ऐसा लगा कि कोई गलती है नहीं, शायद से प्राइवेट बैंक में मेरा अकाउंट है तो तो अब पता नहीं वो किस तरीके से उसको देखते हैं इस चीज़ को। तो मैंने इसका जेन्युइन रीज़न जो था वो बताया कि सर एज़ ग्रेजुएशन वहाँ से की हॉस्टल में रहते थे, तो इस वजह से कभी-कभी बैंक में ऐसे ट्रांसफ़र होना होता है फ़ीस वगैरह के लिए, तो इज़ी हो जाता था। और वहाँ पे पास में एक्सिस बैंक जो था वो यूनिवर्सिटी के पास में था, इसीलिए रीज़न है कि एक्सिस बैंक में अकाउंट है। वो बोले अच्छा ठीक है। फिर वो बोले NABARD के बारे में कुछ बताओ। तो NABARD के बारे में मैंने कुछ बताया, तीन चार पॉइंट्स मैंने बताए। और वहाँ पे जो कुछ भी प्रिपेयर करा होता है ना वो इतना जल्दी जल्दी करते हैं, और साथ में सारे इंटरव्यूअर जो होते हैं ना वो आपको देख रहे होते हैं। एक एक सर बहुत मतलब अच्छे थे, स्माइल करते हुए देख रहे थे, जो अभी तक मेनली जो भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उनसे वो सेंटर में बैठे हुए थे और मेरे पैनल में ऐसे एल शेप में बैठे हुए थे। तो ऐसा नहीं है कि मतलब अब पांचों के साथ में ऐसे आई कांटेक्ट तो बना नहीं सकते, एक बार इधर देख के फिर इधर देखेंगे ऐसा कुछ। तो फिर मैंने सोचा कि जो क्वेश्चन शायद जो सर पूछ रहे हैं उन्हीं के साथ आई कांटेक्ट करके और फिर आंसर देना चाहिए। तो फिर मैंने उन्हीं सर को देखते हुए किया था। तो फिर वो बोले कि मैंने दो तीन पॉइंट्स बताए और बस फिर कुछ समझ ही नहीं आया, सब कुछ ब्लैंक। तो मैंने बोला सर बस इस टाइम पे सॉरी सर, यही सब याद आ रहा है, बाकी सॉरी मैं भूल गई। तो इसमें NABARD में मैंने आरआरबी का जो है थोड़ा सा कुछ डाला था, तो उन्होंने बोला अच्छा ठीक है तो आरआरबी का बताओ। तो फिर मैंने आरआरबी का कुछ बताया थोड़ा सा, और वो बोले कि अच्छा ठीक है, थोड़ा सा और अच्छे से करना चाहिए था आपको शायद ये दोनों क्वेश्चंस को, क्योंकि आप agriculture से हो तो एक्सेप्टेड। तो मैंने सोच बोला कि सर मतलब अभी इस टाइम पे ऐसा, वो बोले कि अच्छा कोई बात नहीं। तो फिर मुझसे एन ई एफ टी की फुल फॉर्म पूछी और एक क्वेश्चन और पूछा, वो तो मुझे याद ही नहीं है मतलब कैसा था। तो मैंने मतलब भी जो भी है बोला कि सर सॉरी सर नहीं आता, इसके बारे में मैं बाद में देख। फिर इतने में ही ना पूरी बात हुए बिना ही ना दूसरे सर भी बोल लेते हैं। तो मतलब ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल आराम से बैठ के आप ऐसे बोल रहे हो कि वो तुम्हें टाइम देंगे या फिर जैसे भी तुम्हारी पूरी बात सुनेंगे, नहीं, वो बीच में ही काट देते हैं। तो <clears throat> अगर तो ऐसा सा हुआ। पांच टीचर्स थे, उनमें से तीन टीचर्स ने एक एक क्वेश्चन पूछा, दो टीचर्स ने एक एक या दो दो क्वेश्चंस पूछा, ऐसा सा कुछ था। एक सर ने काफ़ी क्वेश्चंस पूछे और दो टीचर्स ने कुछ नहीं पूछा, वो शायद बस ऐसे एनालाइज कर रहे थे जैसे भी है। एक सर जो है वो बार बार ट्राई ऐसे कर रहे थे, बीच में नर्वस करने का जैसे ऐसे कर रहे थे बोलना, और जैसे उनका वो देख रहे थे और मतलब इतना कोई इंटरेस्ट दिखा नहीं रहे थे ताकि बच्चे को वो कंफ्यूज कर पाएँ, इस तरीके से कुछ लगा। एक सर बहुत जेन्युइन से थे और दो दो टीचर्स ऐसे थे जो कि बिल्कुल मतलब कोई रिस्पॉन्स नहीं था उनका। और रिस्पॉन्स तो वैसे कोई भी सर नहीं दिखाते हैं कि तुम सही बोल रहे हो या गलत बोल रहे हो, तो वैसा वाला करके। फिर उन्होंने पूछा कि जनरली हरियाणा के बच्चे साउथ साइड में रीजन में पोस्टिंग लेते नहीं आए और जॉब नहीं करते हैं, और अगर आपकी केरला साइड ऐसे में जॉब हो जाती है तो आप कैसे मैनेज करोगे। तो मैंने बोला सर कि जैसे मैनेज तो हो जाएगा, आ, मैंने जहाँ से ग्रेजुएशन करा है मेरा, तो वहाँ साउथ के बच्चे भी थे और अभी हरियाणा के बच्चे भी सर जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मैंने यहाँ पे एग्जांपल मेरे भाई का दिया था, वो अभी एयरफोर्स में चेन्नई में पोस्टेड है। तो वो बोले कि अच्छा ठीक है, इसीलिए आप जाना चाहते हो। फिर आया कि अच्छा, तो मैंने ग्रेजुएशन के बारे में बात करी, दो तीन बार ऐसा हो गया था कि मैंने ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन वाला चीज़ जो है वो मैंने बोला था। तो उन्होंने बोला कि अच्छा तुम्हारे ग्रेजुएशन में मार्क्स कितने हैं, तो मैंने बताया उनको एट पॉइंट फोर से जी पी। फिर उन्होंने टेंथ का पूछा तो मैंने बोला सर एटी परसेंट। फिर उन्होंने ट्वेल्थ का पूछा तो ट्वेल्थ में थोड़े कम मार्क्स थे, तो मैंने बोला सर सिक्सटी फाइव। तो वो बोले ट्वेल्थ में इतने कम मार्क्स क्यों हैं तुम्हारे। तो उस टाइम पे मैंने बोला कि सर मेरे पास मेडिकल नॉन मेडिकल दोनों ही थे, तो शायद ये थोड़ा सा मतलब इतने अच्छे से मैं नहीं कर पाई। तो वो बोले कि अच्छा ठीक है। फिर नेक्स्ट उन्होंने पूछा कि न्यूज़पेपर पढ़ते हो क्या, तो मैंने बोला कि हाँ सर न्यूज़पेपर कभी कभार पढ़ लेते हैं। तो मैंने अपना ये एक सेफ सा आंसर दिया था, क्योंकि मतलब इतने ज़्यादा हैबिट नहीं है न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ना की, मतलब अब टाइम ही नहीं मिलता ना प्रैक्टिकल वो करना, मतलब प्रिपरेशन करना होता है, और अपने प्री और मेंस में तो जैसे करंट अफेयर्स वाला पोर्शन होता नहीं है, तो जब तक अपन मतलब हंड्रेड परसेंट वो नहीं हो जाता ना कि हाँ भाई अब तो पढ़ना ही पढ़ना है, तब हम जाके पढ़ते हैं। तो मैंने भी नहीं पढ़ा था न्यूज़पेपर, मतलब हैबिट ही नहीं थी न्यूज़पेपर पढ़ने की। तो मैंने एक सेफ सा आंसर दिया था कि सर कभी कभार पढ़ लेते हैं। तो वो बोले कि अच्छा ठीक है, करंटली क्या न्यूज़ चल रही है जो आपको पता हो। तो वैसे मेरे को ना दो न्यूज़ के बारे में पता था। मेरे को एपीजी जो शिपमेंट वाला फ्रॉड हुआ था वो मैंने बहुत अच्छे से प्रिपेयर करा था, बट उस टाइम पे मेरे को वो चीज़ बिल्कुल भी ध्यान नहीं आई। मुझे जो मतलब ध्यान आया वो था रशिया और यूक्रेन की वॉर, और शायद एपीजी शिपमेंट वाला कुछ बोलते तो वो इम्प्रेसिव भी रहता और वो बैंकिंग से भी रिलेटेड था, बट उस टाइम पे बिल्कुल मतलब ऐसे ध्यान ही नहीं था। जो रशिया और यूक्रेन का था। मैंने बोला सर वो वॉर चल रही है। बोले कि अच्छा ठीक है, तो इंडियन जो स्टूडेंट्स हैं वो यूक्रेन में क्यों जाते हैं? तो मैंने बोला कि सर रशिया में मेडिकल कॉलेजेस है। तो वो बोले मैंने तो यूक्रेन का पूछा है। तो मैंने बोला हाँ सर यूक्रेन और आ, मतलब ऐसे मेडिकल कॉलेजेस एक रीज़न है जिसकी वजह से वो वहाँ पे जाना चाहते हैं। वो बोले कि अच्छा ठीक है, यूक्रेन एक छोटा सा ही ऐसे कंट्री होगी ना, मतलब बड़ी है कि छोटी है? तो मैंने बोला कि सर छोटी है एज़ कंपेयर टू रशिया। वो बोले कि अच्छा ठीक है। फिर उन्होंने फिर उन्हीं सर ने पूछा कि आपने कहाँ से करा है ग्रेजुएशन आपका? तो मैंने बोला कि सर ग्रेजुएशन मैंने जगन्नाथ यूनिवर्सिटी जयपुर से किया है। तो वो बोले वो वो अब यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे नर्वस करने वाला और थोड़ा सा ऐसा सा फेस, वो बोले यूनिवर्सिटी थोड़ी ना है वो। तो मैंने बोला सर यूनिवर्सिटी ही है जगन्नाथ यूनिवर्सिटी। बोले कि अच्छा तो वो जयपुर में नहीं होगी फिर? मैंने बोला कि सर वो थोड़ा सा बाहर निकल के है चाकसू में और उनका हेड ऑफिस है जयपुर सीतापुरा कैंपस में। वो बोले अच्छा अच्छा। फिर ऐसा सा उन्होंने रिएक्शन दिया। फिर एक थर्ड टीचर ने इतना ही पूछा कि तुम्हारे फादर का ऑक्यूपेशन क्या है? तो मैंने बताया कि सर वो आर्मी में थे और करंटली वो जो है थोड़ा सा नॉन फार्म वर्क कर लेते हैं और एक्टिव फार्मर भी हैं। तो इस चीज़ पे उन्होंने फिर पूछा कि एक हेक्टेयर एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं? तो मैंने बोला कि सर टू पॉइंट फोर सेवन। वो फिर दूसरे सर बोलते हैं कि are you sure two point four seven ही होता है, टू पॉइंट फोर फाइव तो नहीं होता ना? तो मैं <clears throat> वो थोड़ा सा मैंने सोच के बोला था नहीं ये one hectare is equal to two point four seven एकड़। तो वो वहाँ पे फिर मेरे को कंफ्यूज करना चाह रहे थे कि वो बोले कि are you sure two point four five तो नहीं होता ना, क्योंकि मैंने वहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक ले लिया था टू पॉइंट फोर सेवन ऐसा करके कुछ। <coughs> तो उन्होंने लगा कि शायद यहाँ पे कंफ्यूज कर सके, तो फिर मैंने बोला नहीं सर टू पॉइंट फोर सेवन ही होता है। फिर उसके बाद मैं बोलना चाह रही थी कि सर एक बार मैं देखना चाहूँगी अगर ये होगा तो maybe you are correct but according to me it's two point four seven. But इतना टाइम उन्होंने लिया ही नहीं। उसके बाद वो बोले कि आर you sure, और मैं बोला हाँ सर। और इतने में अगर मैं ये सेंटेंस पूरा करती ना, इतने में वो बोले कि ठीक है thank you आपका हो गया। तो <clears throat> ये जो था ओवरऑल था, मतलब ऐसे वो आपका वेट नहीं करेंगे, ऐसे चाय पे चर्चा वहाँ पे नहीं होने वाली <laughs> कि आप ब्रेक दे दे के वहाँ पे बोलोगे सर ऐसा था और ऐसा था, नहीं। बस एक मतलब आपके वो इतना ही वेट करते हैं कि आपके मुंह से कुछ निकला और उन्होंने एक्सेप्ट किया और अगला क्वेश्चन उन्होंने पूछा। वो इतना देखेंगे ही नहीं कि तुम अपने आप को संभाल पाओ वहाँ पे। तो अच्छे से यही जो है वो अच्छे से प्रैक्टिस करके जाते हैं, बहुत सारे मॉक इंटरव्यूज़ देते हैं तो वो करते हैं। तो उन्होंने बस इतने ही क्वेश्चन पूछे और लास्ट में उन्होंने बोला कि अच्छा ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। तो मेरे रिएक्शंस थे जब उन्होंने बोला ना thank you okay आपका हो गया, तो मैंने वाज I was like हाँ सर हो गया। वो बोले कि हाँ हो गया। तो मैंने बोला ठीक है thank you sir. तो वो एल शेप में बैठे थे तो सामने भी thank you बोला और फिर जो राइट साइड में जो पैनल बैठा था।
इंटरव्यू बैठे थे उनको भी मैंने थैंक यू बोल के और फिर मैं अच्छे से डोर वगैरह क्लोज़ कर दिया था। और फिर मैं जब जा रही थी ना चेयर से उठ के, तो मतलब आ गई थी मैं हाफ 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 रास्ता तो नहीं बोल सकते, मतलब एक दो स्टेप मैंने ले लिए थे चेयर से। तो फिर वो बोले कि अच्छा ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। तो फिर <clears throat> वापस से एक बार थोड़े से रुक के वहाँ पे ऐसे चलते चलते नहीं बोला मैंने मैंने थोड़ा सा रुक के स्माइल करके थैंक यू सर बोल के और फिर वापस ऐसे स्टार्ट किया। तो वो स्टार्टिंग से लेके एंड तक आप ऐसे मतलब पूरा ऐसे नोटिस करके और फिर <clears throat> मैं आ गई थी दरवाज़ा वगैरह बंद करके सब। सो, ये जो था एक्सपीरियंस था, अभी पता नहीं उनको कैसा ये लगा इंटरव्यू। बाकी कंफ्यूज करने की और ऐसे पूरी ट्राई करते ही हैं। सो कंफ्यूज नर्वस तो वहाँ पे नहीं होना होता। अगर आप ऑलरेडी नर्वस जाते हो ना, तो वो मैंने एक दो बाहर आए ना जब मैं इंटरव्यू से, तो काफ़ी मतलब जो और बाकी रूम्स में और पैनल्स में जिनके इंटरव्यू हो रहे थे ना, वो बच्चे बाहर आए, वो बोले कि यार ऐसे डरने वाली बात नहीं है। तो अपनी फ्रेंड को बता रही थी किसी को कि ऐसे डरने वाली बात नहीं है, वो बहुत कोऑपरेट करेंगे। तो मैं भी नर्वस हो गई थी, उन्होंने मेरे को ना अच्छे से मतलब ऐसे अच्छे से पहले मेरे से बातचीत करी। जब मैं कंफर्टेबल हो गई ना, जब उन्होंने मुझसे क्वेश्चन आंसर शुरू किया, बट मैं मतलब इतनी मैं नर्वस थी नहीं अकॉर्डिंग टू मी, तो उन्होंने मेरे को नर्वस करने का ट्राई किया, मतलब क्रॉस क्वेश्चंस करके और ऐसे हैं यूनिवर्सिटी भी है, एक्सिस बैंक तो है ही नहीं यहाँ पे, तो ऐसे कैसे, तो और साउथ के बच्चे जाते नहीं हैं, तो वो थोड़ा सा वो टोन वगैरह भी थोड़े से ऐसे कर लेते हैं। और अगर आप नर्वस जाते हो तो वो आपको अच्छे से पहले कंसोल करेंगे, अच्छे से आपके वो करते हैं। और फिर अगर आप <clears throat> नर्वस नहीं होते तो वो आपको थोड़ा सा मतलब देखते हैं कि अगर ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन ऐसे ऐसे कुछ हो जाए तो कैसे आप करोगे, तो तब भी नॉर्मली रहो। और तब एक बार जब आज चले जाते हो और चेयर पे बैठ जाते हैं ना, तब तो बिल्कुल ही डर नहीं लगता। जब वहाँ वेटिंग रूम में रूम के बाहर चेयर पे बैठ के वेट करते हैं ना, तब थोड़ा सा ऐसा होता है यार पता नहीं क्या होगा क्या होगा। बट जैसे ही आप वहाँ जाके चेयर पे बैठते हो ना, मेरे को तो बिल्कुल ही डर नहीं लगा, मतलब क्या ही होगा। मैंने सोचा ठीक है अब जो होगा वो होएगा ही। तो बाहर थोड़ा सा डर लगा, बाकी अंदर जाके और फिर उनसे बात करने में तो बिल्कुल ही डर नहीं लगा। सो, ये था एक्सपीरियंस। और बाकी जो भी अभी न्यू न्यू वीडियोस हैं agriculture के बारे में, अगर आप जानना चाहते हो एएफओ के बारे में, तो मेरा यूट्यूब चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। Thank you.